अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं फिर से सऊदी अरबिया की कुछ ज़रूरी खबरें आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें ताकि पूरी जानकारी आप लोगों को मिले। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की जानकारी वाली वीडियो आप लोग को नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहे। इस वीडियो में मैं टोटल पांच इन्फॉर्मेशन आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं, जिसमें कुछ जवाज़ात की न्यूज़ भी इसमें है और कुछ न्यूज़ Huroob पे जाने के बाद वापस आने को लेकर के है और कुछ जानकारी उनके लिए है जो भाई छुट्टी में गए थे कोरोना के दौरान और वो वापस नहीं आ सके क्योंकि उनका इकामे का डेट जो है वो ख़त्म हो गया, उनका वीज़ा एक्सपायर हो गया। तो उसकी तरफ से भी जवाज़ात की कुछ अपडेट है, तो वो भी मैं आगे आपको वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो सबसे पहली अपडेट मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहता हूं। माशाअल्लाह अभी रमज़ान आने वाला है और रमज़ान में जो बैंक का जो वर्किंग आवर होता है उसको लेके बड़ी कन्फ्यूज़न रहती है। यानी रमज़ान के महीने में अगर हमको बैंक से पैसा भेजना रहता है तो टाइमिंग का हमें पता नहीं रहता है कि कितने बजे से कितने बजे तक बैंक रमज़ान के महीने में खुला रहेगा। तो इसी के हवाले से सऊदी सेंट्रल बैंक की तरफ से आज एक जो है जानकारी आई है। उन्होंने बताया है कि रमज़ान के महीने में जो नॉर्मल बैंक होते हैं, लेन देन वाले, यानी तहवील वाले नहीं, पैसा भेजने वाले नहीं, उनकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, उनका जो टाइमिंग रहेगा वो सुबह 10 बजे से लेकर के असर के टाइम तक रहेगा, यानी 4 बजे तक। यानी सुबह 10 बजे से 4 बजे तक नॉर्मल जो बैंकिंग का जो काम होता है वो ओपन रहेगा। बाकी जो मनी ट्रांसफ़र वाले बैंक होते हैं, जैसे वेस्टर्न यूनियन हो गया, फौरी हो गया, मनीग्राम हो गया, इस तरह के जो बैंक होते हैं उनका टाइमिंग थोड़ा सा अलग है। ऐसे मनी ट्रांसफ़र वाले बैंकों का टाइमिंग जो बताया गया है वो सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर के शाम पाँच बजे तक का बताया गया है। तो इस चीज़ को आप नोट कर लीजिए ताकि आपको पता रहे कि रमज़ान के महीने में बैंक कितने बजे से कितने बजे तक खुला रहेगा। इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि जवाज़ात से किसी ने सवाल किया कि जो लोग छुट्टी पे चले गए थे अपने देश के अंदर कोरोना के दौरान और उनका इकामा वीज़ा एक्सपायर हो गया, तो अब वो लोग क्या करें, वो लोग कैसे वापस आएंगे। तो जवाज़ात की तरफ से यही बयान आया कि देखिए, यहाँ की हुकूमत ने 31 जनवरी तक का डेट सबको बढ़ा दिया था। अब उसका फ़ायदा उठा करके जो लोग आ सके आ गए और बहुत से लोग इस गलतफहमी में रह गए कि फिर ये डेट बढ़ाया जाएगा। लेकिन जैसा कि यहाँ की हुकूमत ने कह दिया था कि जहाँ की फ़्लाइटें चालू हो गई हैं, आने जाने लगे हैं लोग, वहाँ के इकामे और वीज़े अब नहीं बढ़ाए जाएंगे। अगर उनको वापस आना है तो वो अपनी कंपनी में अपने कफ़ील से बात करके अपना इकामा और वीज़ा एक्सटेंड करवा के वो दोबारा सऊदी अरबिया के अंदर आ सकते हैं।
अगर वो वापस नहीं आएंगे तो फिर वही तीन साल वाली पाबंदी उनके ऊपर लग जाएगी कि आप फिर तीन साल तक सऊदी अरबिया के अंदर काम करने के लिए नहीं आ सकते सिवाय हज और उम्रा के। या तो आप फिर उसी कफील के पास, उसी कफील के वीज़े पे दोबारा कभी भी आ सकते हैं तीन साल के अंदर, लेकिन तीन साल तक आप दूसरी जगह, दूसरे वीज़े पे, दूसरे कफील के यहाँ सऊदी अरबिया के अंदर काम करने नहीं आ सकते। इसके अलावा दूसरी जानकारी जवाज़ात की तरफ से आई है, जो किसी ने सवाल किया था जवाज़ात से कि हमारा एक भाई था जो 2015 में Deportation Centre के ज़रिए अपने मुल्क चला गया था, तो अब वो वापस कैसे आएगा। तो यहाँ पर जवाज़ात की तरफ से जो जवाब आया है वो मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहता हूँ। जवाज़ात ने कहा है कि देखिए, पहले का जो सिस्टम था वो अलग था, अब का जो सिस्टम है वो अलग है। पहले जो लोग Deportation Centre के जरिए यहाँ से अपने मुल्क जाते थे तो उनके ऊपर कुछ साल के लिए पाबंदी लगाई जाती थी, जैसे पाँच साल हो गया, दस साल हो गया, तीन साल हो गया, इस तरह की पाबंदी लगाई जाती थी। लेकिन अभी के कानून के हिसाब से यहाँ पर दो ही तरह के कानून हैं। या तो आप छुट्टी पे गए हैं, वापस नहीं आए हैं, तो वहाँ पर आपको तीन साल के लिए बैन किया जाएगा, या अगर आप Deportation Centre के जरिए अपने मुल्क गए हैं तो आप पूरी लाइफ सऊदी अरबिया के अंदर नहीं आ सकते, चाहे आप 2015 में गए हों या 2010 में गए हों या उससे पहले गए हों। जितने भी लोग डिपोर्ट होके जाते हैं उनका डेटा यहाँ पर सेव हो जाता है। वो जब वहाँ से दोबारा आने की कोशिश करते हैं तो बहुत से लोग वहाँ से आ भी जाते हैं, लेकिन यहाँ सऊदी अरबिया के अंदर जब एयरपोर्ट पर वो पहुँचते हैं और इमिग्रेशन काउंटर पर जब वो जाते हैं तो वहाँ पर उनका जो डेटा होता है वो रेड जोन में दिखाता है, यानी ब्लैक लिस्ट में दिखाता है। फिर वहीं से उनको दूसरी फ्लाइट के ज़रिए उनके देश वापस भेज दिया जाता है। तो कोई भी अगर डिपोर्ट हुआ है यहाँ से तो वो फिर दोबारा सऊदी अरबिया के अंदर काम करने के वीज़े पे नहीं आ सकता सिवाय हज और उम्रा के। और अगली अपडेट ये है कि जो डोमेस्टिक वर्कर के हवाले से न्यूज़ आई थी कि अब अगर कोई भी सऊदी चार डोमेस्टिक वर्कर से ज़्यादा रखता है तो हर एक के ऊपर साढ़े नौ हज़ार रियाल का Iqama tax लगेगा। तो इसी को लेकर के आज फिर एक अपडेट आई है कि ये कानून 22 मई से लागू कर दिया जाएगा और इनके पास डेटा भी है कि कितने लोग सऊदी अरबिया के अंदर हैं जिनके पास पांच डोमेस्टिक वर्कर से ज़्यादा हैं। इनके मुताबिक टोटल सत्तर हज़ार ऐसे लोग हैं सऊदी अरबिया के अंदर जो अपने पास पांच डोमेस्टिक वर्कर से ज़्यादा रखे हुए हैं। इसके अलावा H R S D ministry के जो मिनिस्टर अहमद अल राजी हैं उनकी तरफ से एक बयान आया है कि फार्मेसी सेक्टर में तकरीबन 70 परसेंट तक Saudization हो चुका है। यानी फार्मेसी वगैरह में अगर 100 लोग काम करते हैं तो उसमें 70 लोग सऊदी के अभी फ़िलहाल हो चुके हैं, बाकी जो 30 हैं उनके ऊपर भी काम हो रहा है, उन्हें भी हटाने की पूरी तैयारी चल रही है। तो ये थी आज सऊदी अरबिया की कुछ ज़रूरी अपडेट जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी।
जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।